हेलो दोस्तों, welcome to Dishant education. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं रेलवे की तरफ से एएलपी असिस्टेंट लोको पायलट में वैकेंसी आई है, तो मैं उस वैकेंसी के बारे में आपको सारी डिटेल देने वाला हूं। कब लास्ट डेट होने वाली है, किस डेट से आप अप्लाई कर सकते हैं और क्या सैलरी होने वाली है और वैकेंसी कितनी आई है, ये मैं सारी डिटेल आपको एक एक करके दूंगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। और हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, रेलवे की तरफ से असिस्टेंट लोको पायलट में वैकेंसी आई है। इस वैकेंसी में अगर हम टोटल पोस्ट की बात करते हैं तो 5600 के आसपास टोटल पोस्ट होने वाली हैं। काफ़ी सारी पोस्ट हैं। और अगर हम फीस की बात करते हैं तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये रहेगी और SC, ST, all category women के लिए ढाई सौ रुपये फीस होने वाली है। दोस्तों, इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि इसमें क्वालिफिकेशन की जो मांगा है उन्होंने वो है या तो आपने टेंथ और आईटीआई किया हो, या फिर आपने टेंथ के साथ में कोई डिप्लोमा किया हो, या फिर अगर आपने इंजीनियरिंग की है मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें जो डेट होने वाली है अप्लाई की, ये 20 जनवरी से ओपन होगी लिंक। 20 जनवरी से आप अप्लाई करना स्टार्ट कर सकते हैं और इसकी जो लास्ट डेट रहने वाली है वो रहेगी हमारी 19 फरवरी। अगर दोस्तों अगर आपने फॉर्म भरते टाइम इसमें कोई भी गलती अगर कर दी है तो आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 20 फरवरी के बाद 20 फरवरी से 29 फरवरी तक जो है लिंक स्टार्ट होगी। इस लिंक में क्या होगा कि इस लिंक में आप अप्लाई कर सकते हैं करेक्शन के लिए, उसमें जाके आप करेक्शन कर सकते हैं अगर आपने फॉर्म भरते टाइम कोई भी मिस्टेक की है तो। इसके बाद अगर हम सैलरी की बात करते हैं तो दोस्तों असिस्टेंट लोको पायलट की सैलरी जो है वो उन्नीस हज़ार पाँच सौ से पैंतीस हज़ार के बीच में होती है। काफ़ी अच्छी पोस्ट है ये, इसमें रेलवे में आपको नौकरी करने का मौका मिलेगा, अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। और एक और बात मैं आपको बता दूं, अगर आप चाहते हैं कि आपको मनचाहा एग्ज़ाम सेंटर मिले या फिर पास का एग्ज़ाम सेंटर मिले, तो आपको ये करना होगा कि जैसे 20 तारीख 20 जनवरी से लिंक स्टार्ट हो रही है तो आप कोशिश करना होगा कि आप जल्दी से जल्दी अप्लाई कर सकें। अगर आप लेट करेंगे तो फिर आपको दूर का सेंटर भी मिल सकता है, क्योंकि आपको पता है रेलवे की जॉब है और काफ़ी डिमांड में रहती है और क्वालिफिकेशन भी थोड़ा लो मांगा है, तो काफ़ी सारी एप्लीकेशन होने वाली हैं, इसलिए कंपटीशन भी ज़्यादा होगा, फॉर्म भी ज़्यादा भराएंगे, इसलिए सेंटर भी जल्दी फिलअप होंगे। इसलिए आपको ये ट्राई करना होगा कि आप लास्ट डेट के का थोड़े पहले अगर कर सकते हैं अप्लाई तो कर दें। मैं तो कहता हूँ 20 तारीख से अगर स्टार्ट हो रहा है 20 जनवरी से, तो आप 21-22 तक भरी दीजिए, जिससे आपको मनचाहा सेंटर मिल जाए और बाद में आपको परेशान ना होना पड़े। दोस्तों, अप्लाई करने के लिए आपको ये करना होगा कि आप जिस रेलवे के जोन से बिलोंग करते हैं, जैसे आरआरबी भोपाल हो गया या फिर आरआरबी बिलासपुर हो गया, तो आपके आसपास जो भी जोन है आप उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे आरआरबी की और वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी जानकारी इस वैकेंसी के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी किसी वैकेंसी के साथ। Thank you.